प्रस्पेक्टिव से देखने में प्रश्ण इसका जरूर मिलता ही मिलता है जैसे हम लोगों ने डिसकस्ट प्रिविएस वीडियो में किया था कि नेनो टेक्नोलोजी का एक क्योशन आपके फिक्स है तो यह दो तिन टॉपिक ऐसे हैं जिनको अगर अगर यह टॉपिक पढ़ लिया मतलग यहां से तो प्रश्ण आएगा ही आएगा ऐसा नहीं कि जीके म हम लोग बिल्कुल 2-4 दिन बचे हुए उन्हीं पर फोकस कर रहे हैं जो की क्योशन आएंगे जहां से आने की चांसे 100% है उस पर हम लोग डिसकस कर रहा है आते हैं इस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं सबसे पहले देखते हैं क्या है यह टॉपिक जे प्रध्योगी की या पायो टेकनोलोजी टेकनोलोजी क्या होती है जिसके अंतरकत्त हम लोग नई नई जो विढ़ी आख नीक्स होती है उनका उपियोग किस में कर रहे हैं बायों में या जीवित कोशी का हुआ जीवन के लिए अब जीवन भी ऐसा नहीं पेड़ बोदों के लिए पुछ प्रिजन में वही पॉइंट्स पढ़ते हैं जो एक्जाम में आते हैं एक सिंपल लेंग्विज में समझा रहती हूं क्या होता है बायो टेक्नोलोजी का मतलब यह होता है जब हम लोग जीवित चीजों से मानव उपयोगी किसी भी चीज का निर्मान कर रहे हैं तो वो सभी ब अंदर आते हैं मानव उपयोगी केबल हमारे जो बैफाइदा हो रहा है उसी को हम लोग क्या कहेंगे बायो टेक्नोलोजी कहेंगे सबसे पहले किस ने किया था तो क्यारोली रहकी ने किया था आजकल और पेसी का सबसे फेवरिट पैटर्ण जो है वो है कथन जो स्टेटमे याद कर लेना कैरोली रहकी ने सबसे पहले बायो टेक्नोलोजी शब्द का उपयोग किया था अब यह जो बायो टेक्नोलोजी है किस सद्धानत में काम करती है कौन कौन सी चीज़ें इसमें होती है तो इसमें मेंली आपके दो सद्धानत उपयोगी है सबसे पहला जो दे मनुष्य का च्छाट करके मानव उप्योगी चीजों का निर्माण करना दूसरा आ रहा है रसायनिक अभियांत्रिकी रसायनिक अभियांत्रिकी का अर्थ यह है कि जीवित कोशिकाओं का उप्योग करके एसे रसायन बनाना क्या करना एसे रसायन बनाना ठीके जिसकी उपयोग से जैसे कि ठीके पर्टिकुलर कुछ दवाईयां कुछ हॉर्मोंस इन सब का निर्मान हम लोग करेंगे तो उसे हम लोग क्या कहेंगे बायो ड्रसाइनिक अभी यांत्रे की कहने तो इन दो सिधानतों के उपर बायो टेकनोलजी काम करती है अब पहले यह प्रशना आ सकते हैं इसलिए इनको पहले देख रहे हैं कि जैव प्रध्योगी की शाखाय कौन-कौनसी है ठीके कौन-कौनसी शाखाय है आपकी तो डिसकस करते हैं सबसे पहले यहां पर लिखा है आपका रेड या जिससे हम लाल कहेंगे रंगो के माधियम से ही शाखा होगी के ईंदर आएगी दूसरी देर खी घ्रे जिसे हम कहेंगे हरी हरी के अब्सी बाक अबरे में डिस्कुशन कर रहे हैं तो हरी चीज़े ऑगी एंग्री कल्चर हो गया एंवार्मेंट हो गया या फिर एन्वार्मेंस रेलेटेड बायो टेक्नोलोजी जल्च जो आ होगी कि एकुवा, पल्चर, नीला रंग, पानी का, अब पानी के अंदर होने वाले जितने भी आपके संबंधन होता है, वो सभी चीज़े एकुवाकल्चर में आएगी, इसमें हम समुंद्र के बारे में कुछ बात करेंगी, कोस्त्र रीजन के बारे में जो discussion करेंगे वो सब नीली जेव प्रद्योगी की अंदरगत आएगी अगली दे रेखिए आपको येलो ठीके या जिसे हम पीली कहेंगे तो वो सब food nutrition यानि हम portion और खद्य परदार्तों के बारे में जिसमें discussion करेंगे वो हो गए आपके पीली या येलो बायो ठीकनोलोजी नैस हम को दे रहेखिए ब्राउं या भूरी जेव प्रद्योगी की इसमें हम desert रगिस्तान के बारे में सिफ रगिस्तान के बारे में discuss करेंगी वो होगी बुरी जेव प्रद्योगी की डार की दार्क किसमें आगया आपका बायो टेरोरिज्म या बायो वेरफेर आप सोच सकते हो यहाँ पर हमें सीच के बारे में क्यों बात कर रहे हैं अगर आप लोग मैंस लिखते हो ठीक है आपने से बहुत सारे अच्छी बात होगी बहुत सारे बच्चे मैंस क्वालिफाई करेंग आप सपोस करो मेरे जैसे 10 आपने बना दिया तो फिर कितनी सारी प्राब्लम्स आ सकते हैं अगर कोई देश है जिसको युद्ध करना है और उसने अपनी सेना ऐसे क्लोन बना के बना दी तो वो भी तो आपका टेरिशन के अंदर आ गया तो यह सब डार्क बायो टेकनोलोजी क आती है नेक्स आता है आपका परपल या बेंगनी रंग जो होता है या इसे हम जामूनी रंग भी कहते हैं उसमें हम पेटेंट रिलेटेड पॉब्लिकेशन रिलेटेड और इन्वेंशन यानि खोज अविश्कार जो हो रहे हैं वो वाली बायो टेकनोलोजी फिर आती है आ फिर नेक्स आपकी गॉल्ड या सुनहरी सुनहरी बायो टेकनोलोजी इसमें हम क्या करें बायो इन्फोमेटिक्स बायो इन्फोमेटिक्स नेक नया शब्दारा है या फिर यहां पर लिखा है नेनो बायो टेकनोलोजी जब हम नेनो पार्टिकल्स का यूज बायो टेकनोलो लेजिए ताकि आपको याद रखने में easy रहेगा ठीक है next अब बायो technology जब हम start कर रहे हैं तो बायो technology का जो main कार्य हो रहा है वो किसके उपर होता है आपका इस पर होता है DNA के उपर क्योंकि DNA से आगे हम लोग नहीं चल सकते DNA के उपर ही हम सारा discussion करेंगे तो पहले ये तो समझो DNA होता क्या है ठीक है DNA क्या होता है वो हमें समझना यहाँ पर जरूर है यहाँ पर discussion करते हैं topic के उपर आते हैं सबसे पहले चीज़ DNA क्या है तो मनुष्य का अनुआशिक पदा नोन science background वालों के लिए special है ये point तो क्योंकि म जल्दी करना चाह रही थी बट मैं इसको जल्दी ना करके क्या करूंगे थोड़ा सा यह point को थोड़ा अच्छा discuss करोगे तो मज़ा भी आएगा समझ में भी आएगा देखो DNA क्या है हमारा अनुआशिक पदार्त है ठीक है अब यह जो अनुआशिक पदार्त है यह कहा होता है केसा होता है वो सब चीज़े हम पढ़ेंगे 6-7 और 8 तक आप लोगों ने क्या चीज़ पढ़ी है हमने यह पढ़ा है कि जो आपका DNA है DNA डायेट नहीं पढ़ते है 6-7 में यह पढ़ा क्रोमोसोम क्या है गुर्शुत्र क्या है या फिर कैंद्रक के अंदर पाए जाने व पाए जो अपर है केंद्रक क्या बना रखा है हम लोगोंने कैंद्रकक से अदसे क्या बहारा है है ये पढ़ते है जो अब धागिन्वाशना होती में अश्धूधि घज़े तो इसे हम सभी लोग संद्र को कहें गया अगर दागिश्यों सत्र करोमोसोम स fáad यू पर उधरु तो यहां आजाता है हमारा DNA और ऐसा DNA आप लोगों ने देखा होगा हमारा DNA जो होता है इसके बीच में ऐसे लाइन ही होती है इन लाइनों के पर कुछ अक्षर लिखे होता है ठीक कभी आपने देखा हो तो इस तरीक से आपका DNA इधर A, इधर T, इधर C, इधर G ऐसे कुछ अलफाबेट लिखे होते हैं यह अलफाबेट क्या है इन ही अलफाबेट से तीन अलफाबेट वाले कोड बनते हैं A, U, G, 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 U ऐसे तीन-तीन वाले कोड बनते हैं इन कोड जो ही है इनको हम कहते हैं जनेटिक कोड इस कोड का जो ही पूरा एसा शब्द जिनसे कोई ना कोई अर्थ निकलता हो इन कोड को हम कहते हैं तो हमारे आनुआँशिक पदात कि सबसे छोटी इकाई क्या हो गई जीन कैसे छोटे इकाई हो गई कैंडरक से क्या निकला क्रॉमोसोम क्रॉमोसोम किससे मिल के बने हिन वह दे धे टीन असे और डीन के अगर ओ छोटे कोड निकाल दें तो उससे हम क्या कहेंगे यहां पर Gene ठीक है अब ये जो Gene है इसी में हमको में काम करना है इस Gene के जो Alec Coad कोड एंना ये हर एक code एक अलग प्रकार का क्या बनाता है प्रोटीन इस प्रोटीन से हमारे शरीर की सभी खुरी ओधियाँ we ilotinder को बशाखते हैं मैं होता है यह हमारी बोडी का एक्ट्वल में करण सेंटर कंड्रो वकाम होटा है को बिकड़ा हो जाती है वेसे हिए हमारी होड़ हो जाती है थे हमारी बोडी का actual main control center, इसलिए कभी कोशिका विज्ञाने पड़ा होगा, कि इसे हम दिमाग या कोशिका का मस्तिष्क भी कहते हैं, क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, हम लोग इसे कोशिका का मस्तिष्क, क्योंकि यही main control कर रहा है, ठीके, इसलिए हम इसे कोशिका का मस्तिष्क कहते हैं, यहां ह बनी है बाहर ठीक है ये तो बनती है आपकी शुगर से शरकरा है ठीक है बीच में जो ये डंडिया लगी हुई है इनको कहते हैं हम नाइट्रोजनी शार प्रश्ण इन से रिलेटीड भी पूस सकता है बहुत बेसिक लेवल का आएगा अगर यहां से आता है तो क्या हो गया न नाइट्रोजनी शार के अंदर क्या होते है चलो एक पेज लेके में समझा देती हूँ यहां पर नाइट्रोजनी शार और क्या रहता है पेंटोज शरकरा और क्या रहता है फॉस्फेट ग्रूप ठीक है फॉस्फेट ग्रूप फॉस्फेट जो होता है आपका वो नाइट्रोजिनिस शार जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं पिरिमीडीन भी रहता है और प्यूरीन भी रहता है वैसे आपको प्यूरीन और पाइरिमीडीन के उपर जाने के जरूरत नहीं है आपको क्या चीज़ याद करनी है चार नाइट्रोजिनी शार होते हैं एडिन गवानीन, ठीक है, साइटोसीन और थाइमिन, यह चार रहते हैं, दो-दो आपस में कनेक्ट होते हैं, एडनीन, थाइमिन से होगा, गवानीन, साइटोसीन से होगा, यानि कि A के साथ T मिलेगा, G के साथ C मिलेगा, यह फिक्स है किसमें मिलते हैं ये? DNA के अंदर अगर यही में किसके बात कर लूँ? RNA के बारे में discuss कर लूँ तो RNA में cytosine की जगह पर uracil पाया जाता है क्या पाया जाता है? uracil इसके उपर based question आ सकता है कि RNA के अंदर कौन सी nitrogen ही शार पाया जाता है? uracil किसके जगह पर? cytosine की जगह पर cytosine नहीं होगा uracil होगा होगे उसमें भी 4 इसमें भी 4 यही सबसे बड़ा इसके अंदर अंतर है ठीक है वापस यहां आते हैं यह DNA है DNA की full form आप लोगों पढ़ रखी होगी D-oxy-ribonucleic acid हमारा जो कैंदरक है वो nucleic acid से मिलके बना हुआ होता है जिसमें से एक D-oxy होता है और एक आपका simple RNA या RNA इसको हम लोग ribonucleic acid कहते हैं अगर यह चीज़े detail में होती कि आपका इनका निर्मान कैसे हो रहा है तो हम इसको समझ सकते हैं कि DNA से क्या बनता है आपका RNA फिर RNA से क्या बनता है आपका protein ठीक है इसको देख लेते हैं यहाँ पर DNA रहेगा RNA फिर RNA से क्या बनेगा protein यह जो process चलती है इस process के अंदर ही सारा process होता है RNA जो DNA जो होता है उसी से RNA बनेगा RNA से फिर protein बनेगा ये प्रोटीन हमारे शरीर में सभी क्रियाओं को संपूर्ण तरीके से करवाएंगे ये जो प्रोसेस होती है, ठीक है? यहां से DNA से जो RNA बनेगा, उसे हम transcription कहेंगे और RNA से जो protein बनेगा, उसे हम translation कहेंगे जिनकों भी यहां पर दिक्कत आ रही है, समझ में नहीं आ रहा है तो इस चक्र में आप यू मत करेंगे, वीडियो छोड़ दो टफ है नहीं से मज़ मैंना थोड़ा सागी निकालो, इसके next जो है easy easy point है, याद करके जाओ छुटी यह इसलिए बता रहे हूं कोई science background से बच्चा है तो वो भी थोड़ा समझ लेगा, मुझे कहां कितना क्या याद रखना है, ठीके, इसे हम कहते हैं प्रतिलेखन उधर अनुलेखन ठीके, यह चीजे हो रही है इससे हमारे protein का निर्मान हो रहा है अब आते हम लोग next point पर हमने पहला पड़ा आनुआशिक अभियांत्रिकी या genetic engineering मतलब जीन में engineering, हम जीन को काटा-पीटा कर रहे है क्यूं कर रहे हैं? ताकि हमारे गुण अच्छे से आजाए एक सरल सुवभा, एक बहुत ही सिंपल सा उधारण में आपको देती हूँ कि हमारे पास में दो mango की वराइटी है mango यानि आम की वराइटी है एक आम के साइब बहुत मीठा है पर उसमें क्या आता है? पल्प जो रहता है, उसका गुदा रहता है बहुत कम आता है उसकी चमड़ी इतनी मोटी है और एक और आम की हमारे पास वराइटी है जिसका छिलका बहुत पतला है पर मिठास नहीं है पर गुदा बहुत साड़ा है अब मैं क्या कुरूंगी दोनों हें तो आम अब अगर मुझे ऐसा करना हो कि दोनों के गुण एक में ही लाने हो कि मीठा भी हो गुदा भी ज्यादा हो छिलका भी पतला हो ठीक है दोनों गुणों को मिलाकर एक आम बनाना है तो मैं क्या करूंगी जेयो प्रध्योगी का उप आम के मिठास का गुण, दूसरे आम के पतले छिलके से मिला दिया जाए, तो जो हमारे पास नया आम आएगा उसमें दोनों के गुण आएंगे, इसे हम संकर भी कहते हैं, संकर करना जिसे बोलते हैं, वही चीज है हम पर हो रही है, तो एक टेक्नोलोजी जो मेंली जेनेटिक इंजिनीरिंग में काम आती है, इसी नाम से आप से प्रशनि पूछा दाएगा, पुनर सयोजी डियने टेकनोलोजी, इंगलिश में री कॉम्बिनेट डियने टेकनोलोजी, जो डियने बनता है उसे आर डियने ऐसा लिखा जाता ही, ये भी कहते हैं, ठेक हैं, क्या प्रोसे आपसे से पूछा जा सकता है, चरण दे देंगे, मिलाओ, या थोड़ा सा डीटेल में, मतलब आपको सही कौन सा है, सिक्वेंस, क्रम वाइस, हमा लोगो सब करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, हम लोग वाहक का चयन करते हैं, बैजे को जिसे हमारे पास ये DNA है, अभी बताय अब ये जो वाहक होगा, उसका चयन करना है, तो हम लोग जन्तुओं में जो वाहक इस्तिमाल करते हैं, उसे हम प्लाजमिड कहते हैं, प्लाजमिड कहते हैं, किसका उप्योग में, ये कोलाई सबसे अथिक उप्योग में खिया जाता है, प्लाजमिड कहते हैं, होता है यह रत्ता का DNA हमारा जो DNA जिसमें मतलब जो भी वांचित DNA वो लिया इन दोनों को काटा इसके अंदर इसका हिस्सा जोर दिया जो मुझे चाहिए मैं जोर दूंगी देखो यहां समझना इस चीज को यह है मेरा वांचित DNA यह इसमें से मुझे कुछ गुण चाहिए यह हिस्सा मुझे जीसे मान लिया यह ऐसा अलग कलर से बना देते हैं यह बनाया काटा तो क्या होगा देखो इसका यह हिस्सा काट के हमने रख लिया बाकी फेंक दिया इसका भी यह हिस्सा निकाल दिया मैंने तो ऐसा बच जाएगा इधर का हिस्सा काटा यह इतना बचा इसका भी हटा दिया हम लोगोंने, अब मैं इन दोनों को मिलाऊंगी, तो कैसा बनेगा ये आपका, ये ऐसा और ये हिस्सा, ये जुड़ गया, काटा फिर जोड़ा, इसके बाद क्या करेंगे हम इसको आगे पहुंचाएंगे, इसके अंदर एक artificial माध्यम प्रोवाइड करें इसको एक माध्यम, जो ये माध्यम होता ही, जनरली जेल, जिसे हम अगर-अगर कहते हैं, उसमें रखेंगे, ग्रोथ करेंगे, जैसे बड़ा DNA बहार निकाल लेंगे, जो DNA चाहिए, और फिर हम इसमें changes कर देंगे, इसको काटा-पिटा जो भी करना है, वो हम कर लेंगे, य जो condition बनते हैं, इसे हम recombine DNA या पुनर सयोजी DNA कहते हैं, अब क्या आ रहा है, DNA को जब हम काट रहे हैं, ठीक है, DNA को यहां में नीचे लिख देती हूँ, काटने के लिए जिसका उप्योग कर रहे हैं, उसे हम क्या कहते हैं, restriction endonuclease, 100% यहां से एक प्रशन आते हैं, सिर्फ RAS का नहीं बता रही हूँ है, किसी भी जो भी आप एक्जाम तयारी कर रहे हैं, उसमें बायो टेक्नोलजी पॉर्शन है, मतलब यह प्रशन तो आने के चांसे सबसे ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो क्या है काटने के लिए DNA को, का करते हैं, restriction endonuclease, ठीक है, क्या चीज यह एक ऐसा enzyme जो काटता है, अब काटने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, केची, तो इसका एक common name यहां लिख देते हैं, हम लोग, Arnvig, केची, sorry, केची, Arnvig, केची या molecular seizure, किसे कहेंगे, restriction endonuclease को, उसके बाद क्या करेंगे, जि इसके पहले उसको replicate कराएंगे, double, triple बननी चाहिए हमको, replicate कराने के लिए हम क्या करेंगे, PCR, ठीक है, PCR में हम क्या करते हैं, इसकी full form अगर में बताओ, polymerase chain reaction, polymerase एक enzyme है, यह प्रशन भी आ रखा है पहले, PCR technology में किस enzyme का उप्योग करते हैं, polymerase enzyme का उप्योग करते हैं, क्या है एक शब्द अभी COVID में बहुत सुना होगा, RT-PCR, RT-PCR, PCR यही technology PCR, यहाँ पर IT का मतलब reverse transcriptase था, IT का मतलब क्या था, यहाँ से भी प्रशन भी प्रशन भी सकते हैं, reverse transcriptase, पोच सकते हैं, अभी हाल ही में COVID के इंदर उप्योग किये जाने वाले test, RT-PCR में, RT का अर्थ है, reverse transcriptase, बाकी तो polymerase chain reaction है यह, अब chain reaction, reaction मतलब करिया, chain मतलब chain, chain का मतलब 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4, मतलब वो जुडते आते हैं, एक लंबी श्रंखला बना लेते हैं, अब COVID में यह क्यों इस्तमाल किया, भी हम लोगों ने COVID का एक सेंपल लिया, उसका DNA पहचानना तो यह reaction करवाई, फिर DNA को जोड़ा, DNA को जोडने के लिए किस enzyme का उपयोग करते हैं, ligase, ligase का अर्थ क्या हो गया यहाँ पर आपका, इसे हम लोग आणविक गोंद भी कहेंगे, आणविक गोंद, molecular glue, यह दो important है चीजें याद रख लेना, आणविक केची, restriction endonuclease, आणवि glue, ligase enzyme, ठीक है, next हो गया, host cell में डाल कर सनवर्धित करना, मैंने भी क्या बताया था, जैसे ही जोड़ लिया, इसको किसी माध्या में रखेंगे, संवर्धन करेंगे, DNA चाहिएगा, बहार निकाल लेंगे, simple तरीका, next आता है, point आपका stem cells, वो तो हो गया, आपका, recombinant DNA technology, हर आपको हलका सा एक idea देती हूं, stem cells क्या होती है, देखो, stem cells हमारी body की अविखंडित, ठीक है, अविखंडित, वो अविभाजित कोशिकाएं होती है, मतलब विभाजन हो सब्ता है, लेकि तब तक नहीं हुआ होता है, ये undifferentiated cells होती है, जिनका differentiation नहीं हुआ, अब तक किसे क् stem cells, आप लोगों ने एक आज से, अगर भी सब आप लोग यंग हूं वैसे तो, बट पहले एक aid आता था, जब इसके बार में जानकारी चली थी, इश्वरया राय काई की aid आता है, जिसमें इश्वरया राय ने बताती थी, मैंने तो अपने बच्चे की stem cell प्रिजर करवा ल प्रिजर्व करके रख सकते हैं, इन फ्यूचर कभी उस बच्चे को प्राब्लम हो, तो उस कोशिका से हम पूरा का पूरा अंग बना सकते हैं, इसलिए stem cell जरूरी होती है, चार प्रकार की कोशिका हैं इन में होती है, सबसे पहले तोटी पोटेंट, शब्द है, तोटी पो कोशिका से, किसी भी प्रकार्गी, या संपून-जीव का निर्मान कर सकते हैं, उसे हम तोटी पोटेंट कहते हैं, संपून-जीव का निर्मान मतलब ऐसी कोशिका जिससे हम पूरे शरेड के कुछ भी बनाओ, सब बनेगा, ऐसा मतलब, वो दूसरा दे रखा आपको यह ऐसी कोशिका है जिससे प्लेसेंटा या अपरा नहीं बनेगा मतलब बच्चा जो महां से कनेक्ट होता है वो नाल नहीं बन सकती है वाकि कुछ भी बनाओ सब बन जाएगा नेक्स्ट है मल्टी पॉट्टेंट, मल्टी पॉट्टेंट का मतलब होता है बहु रूप से अंग बन सकते हैं, बहु रूप का मतलब होता है बहुत सारे अंग बन सकते हैं, फिक्स नहीं होता है, कि अगर ये कोशिका मैंने लेवर बना दू, पेट बना दू, हात बना दू पिर वो एक अलग रहेगा, यह भी क्या कॉन सी वाली है, उससे, बलब अलग-अलग प्रकार से बन सकते हैं, और यूनि पॉटेंट जो ओगई, उसमें क्या होगा, एक कोशी का से, एक ही प्रकार का अंग बनेगा, या एक ही प्रकार की पर्टिकुलर उत्तक बनेगा, उससे कुछ नहीं बनेगा, प्लूरी पॉटेंट सब बनेगा, प्लेसेंटा नहीं बनेगा, और टोटी पॉटेंट पूरा का पूरा जीव बनेगा, प्लेसेंटा सब बनेगी, कुछ भी बनाओ, वो हो गया आपके टोटी पॉटेंट, टोटी पॉटेंट शब्द पॉटेंट का मतलब होता है capacity totty total जितनी पूरी capacity उसकी इतनी है कि वो संपुर्ण जीव का निर्मान कर सकता है next most important question of R.A.S. for R.A.S. exam ठीक है important DNA finger printing finger printing अंगुली छापन DNA अंगुली छाप भी आता है अंगुली छाप क्या होता है हम लोग क्या करते हैं अंगुठा छापते कहीं पर भी अंगुठा अंगुली कुछ भी यह जो हमारी lines होती है ठीक है यह lines हर व्यक्ति में अलग है हम किसी और का अंगुठा नहीं छाप सकते हर व्यक्ति के पास अलग प्रकार की अंगुली छाप होती है वैसे ही हर व्यक्ति के पास DNA अलग होता है मेरा DNA किसी और व्यक्ति से 98% मिल सकता है क्योंकि मानो है DNA मिलेगा लेकिन कुछ न कुछ चेंज रहेगा ही रहेगा ठीक है किसी व्यक्ति का DNA नहीं मिलता है एक को छोड़ कर कौन है वो ऐसे बुरुन जो जुड़वा हूँ identical twins जो बनते हैं जो एक ही जाइगोड से यानि कि जो एक ही युगमनज से जो बच्चे को निर्माण होगा उन दोनों का DNA मिलेगा बाकिस इंसान में किसी का DNA नहीं मिलता है अभी क्या करेंगे DNA का अंगुली छाप लेके DNA को छापा किसी और से मैच किया कर रहा है नहीं कर रहा है पता लग जाता है उस टेकनोलोजी को हम DNA fingerprinting बोलते है अब इससे रिल्टेटी क्या प्रेशनी पूछेंगे सबसे पहले किसने खोज करी एलेक जेफरी नामा के विज्यानिक थे उन्होंने इसकी खोज करी थी एलेक जेफरी ने DNA fingerprinting की कोज करी थी इंडिया में इसके उपर काम किसने किया था तो डॉक्टर लाल सिहा जो थे आपके प्रोफेसर उन्होंने इसके उपर सबसे मुख्य रूप से काम किया था कहां उपयोग करते हैं बैस साब देखो किसी भी अंगू ठीका चाप पगेरा कुछ लेते तो कहां मैच कराएंगे कोई अपराद करेगा तो मिलाने के लिए काम आएगा आपराधिक मामलों में उत्राधिकारी मामलों उत्राधिकारी का मतलब यह होता है जिससे कि कोई बच्चा है ठीक है फॉर एक्जाम्बल मेरा ही बच्चा है गुम गया पैदा हुआ उसके बाद गुम गया मिला ही नहीं और 20 साल बाद आके बोलता है मैं तो आपका बच्चा हूँ कुब के मेले में गुम गया था यह सर पे चोंट का निशान है ऐसा धुरी पता लगता है बच्चे का कोई बच्चा का निशान लगा के लिए ऐसा नहीं होता है ऐसी कंडिशन में उनका डीने मेच करेंगे मर्दर या फाडर से मेच करता है तो हाँ यह आपका बच्च्चा है उसमें काम आता है, माता-पिता की पहचान में काम आता है और बलतकार के कैसेज में काम आता है कोई आरोपी है मैंने बोला भी इस आदमी ने रेप करा ठेक है, कोई गवा नहीं, कुछ सबूत नहीं है अगर लेकिन जो पीडिता है, जो महिला है उसके नाखोनों के अंदर जो मानत रह जाएगा जब इसी कंडिशन होती है, तो कुछ न कुछ ऐसे छूट जाते हैं सबूत या तो जो सिमन रहता है, मेल का उसके अंदर डियेने रहता है, बाल का टुकडा रहता है जब इतनी जपट होगी, तो ओविसी बाते कुछ न कुछ ची तो रेजिडियोल रहेगी उसका उस आरोपी से, आरोपी नहीं कहेंगी, तब तक सस्पेक्टेड जो भी है उसका उस सस्पेक्टेड वेक्ति से डियेने मिलाया जाता है बर वलातका की केस में डियेने की जो रिपोर्ट होती है, डियेने फिंगर प्रिंटिंग वही सबसे बड़ा आधार माना जाता है ठीक है? अब नेक्स्ट आते हैं, यह होती कैस है, सिंपल थमजलों क्या होता है सबसे पहले क्या एक्स्रेक्शन, एक्स्रेक्शन मतलब वो जो डियेने हैं, जो भी अपने लिया है, किस-किस से मिल सकता है, जो खून ले लिया उसका, पुरुष का विर्य रहता है, उसमें हो सकता है, चमडी वैसे हमारी शरीर के हर चीज में होगा, लेकिन यह इतनी उपड़ा लिया, उसको हमने रश्रिक्शन एन्जाइम डाला, रस्रिक्शन अंडोंगेश देखो, केची बनी हुए, मतलब आणभी केची आ, काटा, डियेने के सैंपल ले लिये, फिर डियेने के सैंपल को, एक मैथाड ए, इलेक्ट्रो, पौरेसिस, मतलब इसमें क्या हो होता है वो विध्यूत रिनात्मक होता है हमेशा ध्यान रखना डिने हमेशा कैसा होता है नेगेटिव होता है तो पॉजिटिव की तरफ उसके चले जाएंगे अच्छी आटमेटिक अलेक्ट्रोफोरेसिस करते हैं उसको मेंब्रेन के उपर अपने ट्रांसफर कर दिया और क्या लगा दिया उसके अंदर प्रोब लगा ठीक है फोस्फोरस का प्रोब यहां पर हम लोग यूज करते हैं फोस्फोरस पी-32 आइधिंग यूज करते हैं और लगा देंगे प्रोब का मतलब होता पहचानने के लिए यह जगे यह है और फिर उसको हम लोग छाप ले लेंगे छाप लेने का रहत होता है मेशिन के अंदर डालते हैं कंप्यूटराइज डेटा निकलता है इसमें उसके पूरे कोडोंस बन जाते हैं और फिर हम उसको मैच करते हैं क्या यह व्यक्ति वही है यह नहीं है कौन से खंड काते जाते हैं जो आरोपिकी भी हम लोग ले रहे हैं वो चीजी चेक करते हैं दोनों के अंदर और इस प्र हैं यहां पर DNA को इथीडियम ब्रोमाइट से स्टेन भी गड़ते हैं क्योंकि यह यूवे लाइट में नजर आते हैं next genetic engineering का uses क्योंकि प्रश्ण जो आते हैं वो application based पे आते हैं कि भी genetic engineering जो भी हम कर रहे थे उसका उपयोग कहां कहां पर करते हैं सबसे पहले हम क्रशी शेतर में देख लेते हैं क्रशी में कहां यूज कर रहे हैं सबसे पहला point यहां लिखा है हई यह हाई यदिंग व्यराइटी इसका मतलब हो गया उच्यत्पादन व्यराइटी कुश्यका मतलब हो गया, हम लोग Herset लोग ऐसे शोट्लों के एसे किस्मी बना रहे है कि एक सोटि से अभी आप मान लो चोटा सा गिहूं का पोधा है पर उसमें बालियां ज्यादा लग रही है एक पोधा भुट्टे का है भुट्टा इत्ता लंबा लग रहा है तो दाने ज्यादा हो गए हाई येल्डिंग वराइटी हो गई बादिशा आई नहीं आई तो भी चल गया बाड संभावे छेत्रों के इंदर भी होग जाएगा ऐसी उसमें क्वालिटी पेदा करना हो गाई एक। सीड याजg सा घण के लिए ठी क्या हूं तर था इंडियमें कि गहूं बहूत तेज हवाईशी हे चलते वहा चलती ह 1 हवाशी सबसंट की पर da सबकेसम नीचे गिरगा जे लिछ नीदेचे रगे खत्म आप कम घंग किंग한 छोटी हाइट का बना दिया वहाई इस इस तर तक चलती है अगर गहुं का पोदा यहां है तो वो नहीं गिरेगा बोने गहुं हमने बना दी जनेटिक वराइटी से मिक्स कर दिया उसको तो वोने गहुं बना के हम लोग हरित क्रांती को लेकर आये ते कोन है में स्वामी नाथन भारत के अंदर हरित क्रांती के जो प्रेनेता है वो है next most important question BT cotton ठीक है cotton यानि की कपास कपास की variety जिसमें BT शब्द का इस्तमाल किया जाता है B का मतलब bacillus T का मतलब thuringiensis ठीक है bacillus thuringiensis एक बेक्टीरिया का नाम एक जिवाणों का नाम है यह जिवाणों ऐसा होता है इसमें से एक toxin या जिसको हम जहर कहेंगे हिंदी में BT नामक ही एक जहर निकलता है ठीक है यह जहर हमने किसमें डाल दिया cotton में कपास चो उसमें ल ना कपास जिनकी जो भी क्रशी से रिलेटेड हैं बच्चे उनको तो पता होगा कपास के जो वो capsule लगते हैं कपास का पूरा फल होता है उसके अंदर एक कीडा लग जाता है जैसे हमने बिंडी में लगता है बैसे कीडा लग जाता है और आप सोचो कपास को अगर अंदर से इलेट यह कीडा होता है अब क्या होता है हमने उस कपास के अंदर ऐसा जहर मिला दिया जब हो उगरा है तबी मतलब उसके जीन में डाल दिया यह जः हमने कोई नुका नहीं पहुछाता है मिक्स कर दिया, जैसे कपास का जो वो बॉल लगया है, कीडा गया, एक बार बाइट कर दी, पहले एक ही बाइट में, जैसे वो उसकी शरीड में गया, कीडा वहीं मर जाएगा, इस कीडे को मारने के लिए हमने बीटी जहर का उपयोग किया, ठीक है, पहले ये इनेक्टिव फ तो हमने AC फसल बना दी, जिसमें, देखो हम क्या होता है, कीडे पड़े, फिर दवाई डालने गए, ऐसा कपास बनाया, जिसके अंदर खुद में ही दवाई है, प्लांट रेजिस्टेंट है, उस चीज को लेकर, दवाई बना दी हम लोगोंने, तो बीटी कॉटन जो है, उ बीटी बेंगन बनाया, उसको अप्रूवल नहीं मिला, एक बार मिला था, साल बर चलाया, बंद कर दिया, क्योंकि लोगों को क्या लगा दे, को किसानों क्या लगए, आपने इसा जहर डाल रखा इसके अंदर, बैसे हमें नुकसान नहीं पहुचाता है, पर किसमें देखा साइड इफेक्ट करता तो फिर बेंग कर दिया, तो बीटी ब्रिंजल भी बनाया था, बीटी पोटेटो बना रखा है, बहुत साइड बीटे किसे बना रखी है, पर काम तो ना रहा है भी, बीटी कोटन ही सबसे सरवादी को प्योग में आ रखा है, इसके अलावा दूसरा हो गया, पेस्ट, रेजिस्टेंट प्लांट, पेस्ट का मतलब होता है, आपके कीडे माकोड़ए ही आते हैं इसके अंधर बी, ऐसे प्लांट जिस पे कितना भी कीडा माकोडा लगे, उस प्लांट को कुछ भी नहोगा, रेजिस्टेंट मतलब हो, उससे सुरक्षित हो चु कोगनीटिया यह सुत्रक्रमी का नाम है पूछा जा सकता है यह तो अब इसके विपरित क्या बचा है हमारे पास यह बचा है तो इस बार इस से रिटेट प्रेशन आ सकता है तो मेलोईडिक गाइने इंकोगनिटा अजीब उगरीब नाम बेसे याद करेना इस सुत्रक्रमी के जो लगता है उसकी जडों में देखो तंप लाकू का पोधा उसकी जड़े है ुसकी जड़ में कीडा लग यह केडा कीडे को अलग कलर से बनाता है खत्रा है ना तो लाल जीकीडा लग रहा है कौन तो इस सुत्र क्रमी को ही मार दो कैसे मार दो उसके आरेने में बदलाओ करके इसके अंदर ऐसा डाल दिया डबल स्ट्रेंड आरेने की जगे एम आरेने डाल दिया जिसकी वज़े से इसका जन्म होगा तो भी यहाँ पर डिस्टरब हो जाएगा क्या यूज़ करेंगे? RNAI, RNA Interferase क्या यूज़ कर रहे? RNA Interferase यूज़ कर रहे जिससे ऐसा हमारा पोधा बन गया नेक्स्ट, गॉल्डन राइस, ऐसे चामल बना दिये, जिसमें विटामिन A खूब साथ है, ठीक है, तो गॉल्डन राइस, प्रश्न आ रखा है पहले भी, गॉल्डन राइस है, किसका सक्से अत्य दिक, उसमें उच्छे मात्रा रहती है, तो वाईटेमिन A के मात्रा सरवा द प्रोटेन है, किसी भी सब चीजी में नहीं होता है, ऐसा जिसको आप खाओ, तो आपके शरी में इतना सारा प्रोटेन जा रहा है, तो प्रोटेन होने की वज़िसे इसका नाम क्या रखा, प्रोटेटो का टेटो, और प्रो किसका लिया, प्रोटेन का मिला के, प्रोटेटो बना रखा है हम लोगों ने जिसमें 60 प्रतीशत प्रोटीन है ये भी पूँच रखते हैं एक पहले भी आया था पॉमेटो और टो पेटो टो मेटो एसा पोधा उपर तो टमाटर नीचे आलू इसलिए पॉमेटो पोटेटो और टमाटर को मिक्स करा इसलिए दोनों मिक्स ना में क्या लगेगा आपका अलू यह भी बना रखा है इसी के हैल्प से अपन लोगों फिर एक दे रखा है बीटी ब्रिंजल या बीटी बैंगन 2009 में इसको अप्रूवल मिल गया था लगाओ लोगों ने 2010 में विरोध करके बैन करवा दिया ठीक है नेक्स दे रखा है आपका जेनेटिक चेंज कर दिया ऐसी सरसो 2017 में अभी के भी निर्मित हुई है डी यू यानि कि डेली यूनिवरसिटी दिल्ली विश्व विध्याले के प्रॉफेसर ने इसको इजाद किया है लेकिन अभी तक किसानों का इसमें इंटरस्ट उतना नहीं आएंगा जो जेनेटिक इस चीजें हैं उनके पर लोग का भरूसा थोड़ा लेटा दूसरा शेत्र हमारे पास आता है मैडिसिन की शेत्र में चैके मेडिकल एरियांस के अंदर हम लोग कैसे इसका यूज कर रहे हैं मोस्ट इंपोर्टेंट दो चीजे सिद्धी की सिद्धी डाल रखी प्रेश्ण पूचा हुआ है आपका यहां से इसलिए बता रहे हूं पहला देने का है हुमेलीन जिसमें आपका इंसुलिन हुमेलीन हुमन से बनाया गया इंसुलिन इससे पहले फोड़ी से स्टोरी सुन चाहिए कि इंसुलिन क्या है हमारे देश में पहले विदेश की बात करेंगे फिर हमारे क्वात करेंगे तो हमारे पहले क्या उद्धा था डाइबिटीज हम पहले वीडियो में देख चुके बोडी के अंदर ब्लड शुगर लेबल हाई हो जाएगा डाइबिटीज हो जाएगे अब जिसे diabetes हुई है आपके body के अंदर तो आपको क्या हो जाएगा उसको control करना है इंसुलीन नहीं है इसलिए इंसुलीन चाहिए बहार से लाओ कैसे लाओगे कहां से लाएंगे तो जब ये technologies नहीं थी उस समय हम कहां से ला रहे थे सूवर के अंदर से लेकर आ रहे थे ethically सही नहीं था ठीक है कि वहां से हम 10 गोलिया बना रहे हैं काटना पढ़ रहा है जानवर जानवर मर रहा है फिर उसके बाद में एक company थी 1983 के अंदर ऐली लीली ये बिल्कुल एकदम दिमाग में fix कर लेना ठीक है इसे कुछ अनू रहते हैं उनके chain बनती है A chain और दर रहती है B chain इन दोनों को जोड़ने के लिए बीच में एक चाहिए होता है अपने को C protein सुरी C Peptide चाहिए होता है अब यह C Peptide है हमको चाहिए इसको जोड़ने के लिए कहा जोड़ो मनुश्य में नहीं जूड़ पा रहा है तो यह chain और chain भी दोनों को जोड़ने के लिए C Peptide Artificially बनाया किसमें डाला E. coli E. coli E. coli एक Bacteria है जिसका उपयोग करते ही E. coli उसके अंदर डाला और इंसान का इंसुलीन हमने लेब में बना लिया तो आज हम लोग क्या कर रहे हैं इंसुलीन का जो उपयोग है वो हम लोग कर रहे हैं इसकी बदोलत ठीक है एलिलिली कंप अभी मैंने आपको क्या बताया था हमारी बोडी में जो जीन होते हैं वो सभी जीन क्या करते हैं कोड कर रहे हैं किसी पर्टिकुलर कोई लक्षन को लेकर किसी क्रिया विदी को लेकर ऐसे कर रहे हैं अगर जीन में गरवड हो गई माना G.U.G. G.A.G. यह बदलते ही रोनमेर हो ड्रांस्पलांट वगएरा कर सकते हैं एक लिमिटीड एज तक या पिर आप गर्भ में ही जब भुन में गरबड है तब कल्वडि इंडिया में इतनी टेक्नोलोजी नहीं है कि हम भुन में इसका कर सकते हैं तो अभी भी हम पीछे हैं इस मामले में बट आज कर रही है therapies, तो gene therapy कर रखते है, next is molecular diagnosis, ठीके, ARNVIC इसको हिंदी में लिख दीती हूं, ARNVIC Erection, ठीके, testing है, blood test करते हैं, CBC, hemoglobin test कर, blood layer test कर दे हैं, वैसे ही, कुछ particular बीमारियां जो होती हैं, बीमारियों का जो test होता है, वो हम लोग ARNVIC या genes के home से कर सकते हैं, तो उसके अंदर जो आपका main test है यहाँ पर ELISA दे रखा है किसमें काम आता है especially यह तो ADS में आता है बाकी भी अन्य बिमार्यों के अंदर काम आता है ELISA की full form याद कर लेना मैंने जो आपको पहले रोग बाली topic में भी समझाया था enzyme linked sorbent assay antigen antibody reaction यह यह पूछ ही जा सकती इसके अलाबा PCR अभी बताई थी COVID में क्या यूज किया RT-PCR ठीक है तो वहाँ पर पूछा जा सकता है बाकी RDNA technology से हम insulin वगरा बना रहे हो कई बार testing के लिए भी काम आता है तो molecular diagnosis आणविक परिक्षण के लिए भी काम आता है next, cloning, cloning क्या होता है, clone बनाना, clone को हम लोग ऐसे समझ सकते है, photocopy काता है क्या होता है इसमें, photocopy machine में क्या होता है, paper डाला, button press किया, same to same निकल गया, कुछ बदलाव में ही, ठीक है वो ही है cloning, हम लोग एक जीव का similar एक और जीव बना सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों के cloning हो चुकी है लेकिन सबसे पहले, जो पहली इस्तन धारी था, ये डॉली बेड, सोला में प्रश्न पूछा था, डॉली बेड के उपर, एक और जो है, इंपोर्टेंट रोजी काउ, अगर पहले ये पोछ रखा है, रोजी काउ का इस बार आ सकता है, इसले ध्यान रखना आप लोग, अधनला मतल hesitant排 द्यान नुकिया, आफस्यान मतला आई-वीफ जैसा कुछ भी नहीं था, इसमें बनाया कैसा दा है, इसकी जु माहा थी, उसके सतन कोशी अवक, भी नहीं कह सकते, एक भेड था, उस भूर्व बेड शू नली में वक कुछ जिवाई वी इती हो गया, और उसके ब्रत्य हो गए ठीक है यह तो डॉली बेड़ के बारे में तेहास है अब एक है हमारा रोजी काउ ठीक है रोजी काउ क्या है इसके बारे बहुत ज्यादा कुछ नहीं है तो मैं आपको हील तरती हूँ 1997 के अंदर न्यूजीलेंड के अंदर इसका निर्माण किया गय प्रोटीन है जो कि मानव में भी पाया जाता है मतलब मानव यानि की स्त्री जो होती है उन स्त्री के अंदर जो दूद होता है इसलिए मां का जो दूर होता है वह बच्चे के लिए सबसे अत्यदिक पोश्र का श्रूत होता है चाहिए तो उसमें यह पाया जाता है अब हम बच्चे को यह वाला प्रोटीन नहीं मिलता है अब ऐसे बच्चे जिनकी मा नहीं है या वो दुख उपादनों में इतना नहीं हो रहा है तो उन्हें इस काउ का मिल्क पिला सकते हैं इसमें प्रती लीटर 2.4 ग्राम यह वाला प्रोटीन पाया जाता है जो कि बहुत ही अच् कुछ आपकी संथान के बारे में देख लेते हैं तो यहां से कुछ एक अधा प्रश्न आता है तो आप उसको कर सकते हो सबसे पहला दे रखा है GMO रेगुलेटिंग कमीटी ठीक है GMO क्या है पहले तो जैनेटिकली अभी उदर लिखा भी था जैनेटिकली मोडिफाइड और जैनेटिक इंजिनियरिंग अप्रेसल कमीटी कहीं कहीं जगे एका मतलब अप्रूवल भी होता है बट जो इस यह विभाग है उस विभाग ने खुद को अप्रेसल कर रखा है इसको ऐसे कमीटी है जिसके अंदर आपने कुछ भी नया किया आप संकर करवा रहे हो कुछ स्टूडेंट है जो अग्रिकल्चर में बच्चे करते रहते हैं अगर आपने कुछ चीज करें इस कमीटी के पास आप लेकर जाओगे उन्हें बताओगे हमने यह बदलाओ क्या ऐसे क्या यह चेंजिस की अगर वो अप्रूव करते हैं तो ही आप सको कमर्शियल लेवल पर लेकर जा सकते हैं अधरवाइस आप नहीं लेकर जाकते हैं मानाओ की क्लोणिंग बंद है यह ध्यान रखना इंसानों के क्लोणिंग नहीं होते क्या एथिकल इशू जाते हैं नेतिक चीजे में गड़ जाएगे ना या मेर्सेदस लड़िया खड़ी कर दो के क्या मतलब है वो वाली बात जाती है अब यह जो कमीटी है किसके अंडर चलती है तो Ministry of Environment, Forest and Climate Change परियावरण 1 एवं Climate Change जो है आपका इसका जो पूरा एक डिपार्टमेंट है M-O-E-F and CC 1989 Act के तहट इस डिपार्टमेंट के अंडर में यह कमेटी चलती है इसके कुछ रोल तो रेगुलेशन है तो यह Act ध्यान में रखना है ठेक है Next आता आपका TRIPS, TRIPS 2005, TRIPS क्या है? Trade-related aspects of intellectual property right अब यह शब्द समझे न, intellectual property right का मतलब क्या होता है? यह वही है चो patent में समझा रहे थी किसी भी एक चीज के उपर आपका अपने आप में क्या patent करवा लेना या आपने उसके उपर right बना जते है उसको intellectual property करते है WTO के द्वारा World Trade Organization के साथ में एक समझ होता है TRIPS 2005 जिसके अंदर कुछ particular हमने rules बना रखे है कि कोई चीज विदेश में जा रही है उसके patent हो नहीं हो यह सारी चीजे जैसे कि आपको मैं भी कुछ बता देती हूँ बदा चीजे चाहता है जी विदेश के इक प्राइटी है वह उसके अलावा कोई कंपनी नहीं बेच सकती विदेश में ऐसे patent करवाते है उसको बोलती है प्रोपर्टी राइट नेक्स्ट थर्ड इंडियन पैटेंट एक्ट 1970 इंडिया का भी पैटेंट एक्ट है पैटेंट का मतलब वह है कि आपने किसी के उपर अधिकार बना के अपनी नाम पर रिजिस्ट्रेशन कर वा लिया वो पैटेंट तो 1970 में एक एक्ट पारित हुआ था जो लागू कब हुआ 1972 में इस एक्ट के तहर इसमें बहुत सारी नियम आते जिन नियमों का पालन करने के बाद आपको पैटेंट के लो डिस्ट्रेशन मिल जाता है इसी के अंदर ये ट्रेप्स आता है इसी एक्ट के अंदर ट्रेप्स को फिर बाद में शामिल किया 2005 में ज 1998 में इसके स्थापना हुई थी पैटेंट इन्फोर्मेशन सेंटर की ठीक है यहां तक जे प्रतिवरकी में जितने भी पॉइंट आ सकते थे मैंने कोशिश करी है इस वीडियो के इंदर डालने के और I think is sufficient for pre-examination not for the men's because आपको आपको थोड़ा सा और डीटेल में जाना इसे भी में जाराल पालने के जातके आपको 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 निव Aha! इसके सर्दिं foreground Okay आपकOh!